लेटस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले शमीता शेटी ने BMW सर्वेस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला बॉलिवुड एक ट्रेस शमीता शेटी ने अभी हाल ही में नई BMW 631 IGT खरीदी थी और शमीता इससे काफी खुश भी थी कार खरीदने के बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर इसकी तस्वीर भी शेयर की थी लेकिन अब सब ठीक नहीं है हाल ही में शमीता की कार का एक्सिडेंट हो गया था उसके बाद एक ट्रेस ने कार को रिपेर के लिए BMW के आधिकारिक सर्वेस सेंटर पर दी थी लेकिन शमीता उनकी सर्वेस से नाखूश है और सर्वेस सेंटर की खिलाफ आरोप लगाते हुए इंस्टागराम पर पोस्ट किया है शमिता शेटी ने BMW सर्वेस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला? शमिता शेटी ने BMW के मुंबाई स्थित सर्वेस सेंटर पर आरोप लगाते हुए अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में लिखा कि कैसे अन्न प्रोफेशनल लोग इतनी बड़िया कमपनी का नाम खराब कर रहे हैं शमिता ने कहा कि सर्वेस सेंटर की ओर से उन्हें कार रिपेरिंग वर्क के लिए घलत अमाउंट और घलर पेपर वर्क भीजे गए इतना ही नहीं उन्होंने कहा कि बिना उनसे पुछे ही कार की सर्विसिंग भी शुरू कर दी गई जो की अनेतिक है शमिता के इन आरोपों के बाद BMW कमपनी या सर्वेस सेंटर की तरफ से कोई आधिकारिक बायान नहीं आया है शमिता शेटी ने BMW सर्वेस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला? बता दें कि एक ट्रेस शमिता शेटी ने बॉलेवुड में भले ही काफी कम फिल्मों की होँ पर वो अपनी बहन या अन्य किसी कारण हमेशा लाइम लाइट रहती हैं शमिता शेटी मशूर बॉलेवुड एक ट्रेस शिल्पा शेटी की बहन और बिजनेस मैन राज कुंदरा की साली है इन सब की तरह ही शमिता भी सोशल मीडिया पर काफी एक टिव हैं शमिता शेटी ने BMW सर्वे सेंटर पर लगाया ठागी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला शमिता शेटी ने बॉलेवुड में अपना डेब्यू अमिता बचन और शारूख खान स्टारर मोहबते से किया था जिसमें उनके काम को खुब सराहा गया और उस फिल्म के लिए उस साल उन्हें बेस्ट डेब्यू एक ट्रेस ओफ ट्वे यर अवार्ड से नवाजा गया था इसके बाद शमिता ने क्याश, जहर और बेवफा जैसी कई फिल्मों काम किया है शमिता शेटी ने BMW सर्वे सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला फिल्मों के अलावा शमिता शेटी ने छोट परदे के रियालिटी शो में भी अपना जलवा बिखे रहा है वो टीवी के सबसे बड़े शो बिग बॉस नौ में कंटेस्टेंट रह चुकी है इसके साथ ही उन्होंने डान्स रियालिटी शो जहलक दिखला जा में हिस्सा लिया और वहां शमिता का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा शमिता शेटी ने BMW सर्वेस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला बात करें शमिता के नई कार की तो कंपनी ने BMW 630 IGT का नया वर्जन इसी साल लॉंच किया है फरवरी में इसका पेट्रोल वेरियंट लॉंच किया गया था और इसी महिने इसका डीजल वारियंट भी बाजार में आ गया है इसके अलावा BMW 630 IGT के एक और पेट्रोल वेरियंट को भी इसी हफ्ते लॉंच किया गया है शमिता ने कौन सा वेरियंद खरीदा है इसकी तो कोई पुखता जानकारी नहीं है लेकिन ये कार पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन आप्शन में उपलब्ध है शमिता शेटी ने BMW सर्वेस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला BMW नशे रही इस GT पेट्रोल में ट्विन पावर तर्बो दो देशम लव्ट लीटर और सिलिंडर पेट्रोल इंजन दिया गया है जो की 258 भी एचपी की पावर और 400 यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है इस इंजन को स्पीड स्टेप पट्रोनिक स्पोर्ट और्टमेटिक गिरबॉक्स ट्रांसमिशन से लेस किया गया है शमिता शेटी ने BMW सर्विस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला वहीं डीजल BMW न शेयर रही इस जीटी में ट्विन पावर टर्बो तीन दशम लव्ट लीटर शिक्स सिलिंडर डीजल लेजन दिया गया है जो की 265 भी एच्पी की पावर और 620 यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है इस इंजन को ग स्पीड स्टेप पट्रानिक स्पोर्ट और्टमेटिक गिरबॉक्स ट्रान्समिशन से लेस किया गया है शमिता शेटी ने BMW सर्विस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला सेफ्टी फीचर्स के और पर BMW नशेर रई इस जीटी में पार्किंग असिस्ट, पार्क, डिस्टेंस कंट्रोल, सराउंड विव कैमरा, रिमोट कंट्रोल एंजन स्टार्ट स्टॉप, कार का सराउंड विव और ट्राफिक का 3D इमेज जैसे फीचर्स दिये गए हैं शमीता शेटी ने BMW सर्विस सेंटर पर लगाया ठगी का आरोप जाने क्या है पुरा मामला? इसके अतरिक्ट BMW नशेर रई इस जीटी में छेयर बैग, ब्रेक असिस्ट के साथ ABAs, डाइनामिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, हिल डिसेंट कंट्रोल, रन फ्लेट टायर, क्रेश सेंसर, साइड इंपक्ट प्रोटेक्शन, कॉर्नरिंग ब्रेक कंट्रोल और आइस अफिक्स चाइल्ट सीट जैसे सेफटी फिचर्ज भी देखने को मिलते हैं